Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित सभी प्रतियोगी परीक्षाएं जैसे कि RAS first grade, second grade, REET, Rajasthan police constable, SI, ग्राम सेवक, राजस्थान हाईकोर्ट, एलडीसी एवं अन्य सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए राजस्थान भूगोल की क्विज स्टार्ट की गई थी, जिसमें अपनी तीस क्विज है वो कंप्लीट हो चुकी है। आज अपनी इसमें इकतीस नंबर की क्विज है। देखिए, अभी तक अपन ने बारह सौ प्रश्न हैं वो राजस्थान भूगोल के पढ़ लिए हैं तीस क्विज के अंदर। अगर आपने इनको नहीं देखा है तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा राजस्थान भूगोल क्विज के नाम से, तो आप वहाँ जाके सारी की सारी क्लासें हैं वो जरूर देखें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का अपना पहला प्रश्न है। इसमें देखिए, निम्न में से कौन सा असंगत युग्म है? कौन सा जो युग्म है वो असंगत है? एक तरफ परियोजना दे रखी है, दूसरी तरफ लाभान्वित जिला दे रखा है। यहाँ पे देखिए, पार्वती बांध है वो कहाँ पर है? तो वो धौलपुर में है, बिल्कुल सही है। पश्चिमी बनास बांध है ये दोस्तों सिरोही में है, ये भी इसमें बिल्कुल सही है। मोरा सागर बांध है ये सवाई माधोपुर में है, ये भी इसमें सही है। टोडी सागर बांध यहाँ पे दे रखा है भीलवाड़ा, जो कि इसमें गलत हो जाएगा। टोडी सागर बांध है ये दोस्तों टोंक जिले में है। कहाँ पर है? टोंक जिले में। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन, क्योंकि ये इसमें असंगत है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, भाखड़ा नांगल परियोजना में राजस्थान का हिस्सा कितना प्रतिशत है? भाखड़ा नांगल परियोजना में राजस्थान का हिस्सा है वो कितना प्रतिशत है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है पंद्रह पॉइंट बाईस प्रतिशत हिस्सा है भाखड़ा नांगल परियोजना में राजस्थान का। ठीक है, याद रखना। और जो भाखड़ा नांगल परियोजना है ये कौन सी नदी पर बनाई गई है? तो दोस्तों सतलज नदी पर। कौन सी? सतलज नदी पर। ठीक है, आगे देखिए, राजीव गांधी जल विकास एवं संरक्षण मिशन को कब पुनर्गठित किया गया? राजीव गांधी जल विकास एवं संरक्षण मिशन को कब पुनर्गठित किया गया? तो ये किया गया दोस्तों कब? तो उन्नीस जनवरी दो हज़ार दस को ये पुनर्गठित किया गया। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे देखिए इसमें चौवालीस नंबर प्रश्न है, राजीव गांधी जलोत्थान नहर योजना से किस शहर को पेयजल उपलब्ध होता है? राजीव गांधी जलोत्थान नहर यानी कि लिफ्ट कैनाल योजना से किस शहर को पेयजल उपलब्ध होता है? तो ये होता है दोस्तों इसमें जोधपुर से। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, जोधपुर। ठीक है, आगे देखिए, भंगरू पद्धति किससे संबंधित है? भूंगरू पद्धति है वो किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है दोस्तों इसमें पानी को संग्रहित करने से संबंधित है ये पद्धति है भूंगरू पद्धति। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट है छियालीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए, जयसमंद झील उदयपुर जो कि मानव निर्मित ताजे मीठे पानी की दूसरी सबसे बड़ी झील है, किस नदी पर बनाई गई है? तो दोस्तों जयसमंद झील है, ये कौन सी नदी पर बनाई गई है ये अपने को इसमें बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गोमती नदी। गोमती नदी पर यह झील है, ये बनाई गई है कौन सी? तो जयसमंद झील, ठीक है, जो मानव निर्मित ताजे पानी की दूसरी सबसे बड़ी झील है। सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, राज्य के कुल सिंचित क्षेत्रफल के आधार पर न्यूनतम सिंचित क्षेत्र किस जिले में है? राज्य के कुल सिंचित क्षेत्रफल के आधार पर न्यूनतम सिंचित क्षेत्र किस जिले में है? तो ये है दोस्तों इसमें राजसमंद में, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन हो जाएगा राजसमंद। आगे देखिए 48 नंबर का प्रश्न है, इंदिरा गांधी नहर की लिफ्ट नहरें एवं लाभान्वित जिलों का निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो कौन सा युग्म इसमें सही नहीं है वो अपने को इसमें बताना है। देखिए एक तरफ लिफ्ट नहरें हैं, दूसरी तरफ लाभान्वित जिले हैं। तो यहाँ पे देखिए चौधरी कुंभाराम लिफ्ट नहर, दोस्तों ये हनुमानगढ़, चूरू, बीकानेर और झुंझुनू, ठीक है, चार जिलों के अंदर ये चौधरी कुंभाराम लिफ्ट नहर का पानी आता है और इसका पुराना नाम था दोस्तों नोहर साहवा, ठीक है, तो ये इसमें बिल्कुल सही दे रखा है। आगे देखिए पन्नालाल बारूपाल जो लिफ्ट नहर है ये दोस्तों बीकानेर और नागौर क्षेत्र में इसका पानी आता है, ठीक है, ये पेयजल परियोजना चलाई गई थी, इसका पुराना नाम गजनेर था, ये भी बिल्कुल सही है। आगे देखिए गुरु जम्बेश्वर, गुरु जम्बेश्वर है ये दोस्तों बीकानेर, जोधपुर और जैसलमेर, ठीक है, इन तीन जिलों के अंदर इसका पानी आता है, ये भी इसमें बिल्कुल सही है। जय नारायण व्यास यहाँ पे दे रखा है अलवर भरतपुर, तो ये इसमें गलत हो जाएगा। अलवर भरतपुर पूर्वी राजस्थान में आ जाते हैं, बल्कि ये जो इंदिरा गांधी लिफ्ट नहर है ये पश्चिमी राजस्थान में है, उत्तरी पश्चिमी राजस्थान, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो जयनारायण व्यास परियोजना है ये सॉरी लिफ्ट कैनाल है, ये जोधपुर और जैसलमेर में है, इसका पानी आता है। तो इसका राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा क्योंकि ये इसमें असंगत है। आगे देखिए इसमें इंदिरा गांधी लिफ्ट नहर की लिफ्ट नहरों में सबसे लंबी नहर कौन सी है? इंदिरा गांधी लिफ्ट नहर की लिफ्ट नहरों में से सबसे लंबी नहर कौन सी है? तो उस लिफ्ट नहर का नाम क्या है जो सबसे लंबी है? वो है कंवरसेन लिफ्ट नहर। कौन सी है? कंवरसेन लिफ्ट नहर। ए नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए कंवरसेन लिफ्ट नहर का जो पानी है वो बीकानेर और गंगानगर जिले में आता है। इसका पुराना नाम कंवरसेन लिफ्ट नहर का पुराना नाम था लूणकरणसर, ठीक है। और कंवरसेन इंदिरा गांधी नहर परियोजना की सबसे पहली व सबसे लंबी लिफ्ट नहर है जिसकी लंबाई है एक सौ इक्यावन पॉइंट तिरसठ किलोमीटर, एक सौ इक्यावन पॉइंट तिरसठ किलोमीटर इसकी लंबाई है जो सबसे लंबी है। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, माही परियोजना से राज्य के कितने जिलों को सिंचाई सुविधा उपलब्ध होती है?
ठीक है, यहाँ पे बात हो रही है दोस्तों माही परियोजना की। ठीक है, तो माही परियोजना से राज्य के कितने जिलों को सिंचाई की उपलब्ध, सिंचाई सुविधा उपलब्ध होती है? तो वो है दोस्तों दो जिलों को। कितने जिलों को? दो जिलों को। ठीक है, तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, डूंगरपुर और बांसवाड़ा। ठीक है, देखिए इसके ऊपर माही नदी पर चार बांध बनाए गए हैं, सॉरी तीन, माही बजाज सागर बांध और कागदी पिकअप बांध ये राजस्थान में है, और कडाना बांध है ये गुजरात में है। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें कौन सी परियोजना राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना है? कौन सी परियोजना राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना है? तो सबको पता होगा दोस्तों ये तो कौन सी है वो, तो वो है दोस्तों देखिए वो है सरदार सरोवर परियोजना। कौन सी? सरदार सरोवर परियोजना। ये दोस्तों राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए, इंदिरा गांधी नहर की कुल लंबाई कितनी है? इंदिरा गांधी नहर की कुल लंबाई है वो कितनी है? तो सबको पता होगा ये तो दोस्तों, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए अब लंबाई है इसकी चेंज होती रहती है, ठीक है, जैसे अभी झुंझुनू के अंदर इसका पानी आ रहा है तो इसकी लंबाई बढ़ जाएगी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें दोस्तों छः सौ उनचास किलोमीटर। ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, देश के कुल सिंचित क्षेत्र का कितने प्रतिशत राजस्थान में है? देश के कुल सिंचित क्षेत्र का कितने प्रतिशत राजस्थान में है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें दोस्तों देखिए नौ पॉइंट दो प्रतिशत, नौ पॉइंट दो प्रतिशत सिंचित क्षेत्र है राजस्थान में देश का कुल। ठीक है, याद रखना। तो इसका right answer C number option हो जाएगा। आगे देखिए, National aquifer mapping and management programme को कहाँ कहाँ प्रारंभ किया गया? National aquifer mapping and management programme कहाँ कहाँ प्रारंभ किया गया? तो ये प्रारंभ कहाँ कहाँ किया गया? तो ये किया गया दोस्तों देखिए नागपुर महाराष्ट्र में, पटना बिहार में, तुमकुर कर्नाटक में और कुडलूर तमिलनाडु में, दौसा व अजमेर राजस्थान में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इन सभी स्थानों पर दोस्तों national aquifer mapping and management programme प्रारंभ किया गया है। डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, एकीकृत जल ग्रहण प्रबंधन परियोजना, एकीकृत जल ग्रहण प्रबंधन परियोजना के अंतर्गत केंद्र व राज्य सरकार का वित्तीय भागीदार अनुपात कितना है? तो दोस्तों तो केंद्र व राज्य सरकार का वित्तीय भागीदारी अनुपात है वो कितना है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें कितना, तो दोस्तों नब्बे अनुपात दस, ठीक है, नब्बे प्रतिशत तो केंद्र का और दस प्रतिशत है वो दोस्तों राज्य सरकार का। तो इसका right answer A number option हो जाएगा। नेक्स्ट है, बीकानेर नहर किस नहर परियोजना का पूर्व नाम था? बीकानेर नहर किस नहर का प्राचीन नाम था? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए दोस्तों। वो है इसमें गंग नहर। गंग नहर का जो प्राचीन नाम था वो दोस्तों क्या नाम था? तो वो है बीकानेर नहर, ठीक है, याद रखना। तो इसका right answer A number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इंदिरा गांधी नहर का अंतिम छोर कहाँ तक है? इंदिरा गांधी नहर का अंतिम छोर है ये कहाँ तक है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है कहाँ तक है? तो ये है मोहनगढ़ जैसलमेर। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, इसमें चंबल नदी सिंचाई परियोजना किन राज्यों की है? चंबल नदी सिंचाई परियोजना किन राज्यों की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है, देखिए मध्य प्रदेश से चंबल नदी निकलती है फिर राजस्थान में आती है, ठीक है। तो राजस्थान और मध्य प्रदेश की यह संयुक्त परियोजना है, तो इसकी, इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, 12 सितंबर 2003 को इंदिरा गांधी नहर परियोजना की छह लिफ्ट नहरों का नामकरण महापुरुषों के नाम पर करने की घोषणा की गई थी। निम्न में से किस नहर का परिवर्तित नाम चौधरी कुंभाराम योजना है? तो दोस्तों ये देखिए नोहर मावठा, या आप इसको साहवा, सॉरी नोहर साहवा, ठीक है, नोहर साहवा का नाम परिवर्तित करके चौधरी कुंभाराम लिफ्ट नहर कर दिया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए साठ नंबर का प्रश्न है, प्रदेश के भूजल विभाग ने गिरते जल स्तर के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए किसके सहयोग से भूजल सूचना प्रणाली विकसित की है? प्रदेश के भूजल विभाग ने गिरते जल स्तर के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए किसके सहयोग से भूजल सूचना प्रणाली विकसित की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है यूरोपियन यूनियन। बी नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा नगर बीसलपुर परियोजना से लाभान्वित नहीं है? निम्न में से कौन सा नगर बीसलपुर परियोजना से लाभान्वित नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है डेगाना। डेगाना कहाँ पड़ता है? नागौर में, और ये बीसलपुर परियोजना के अंतर्गत नहीं आता है, ठीक है, याद रखना। तो इसका राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, बासठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्नलिखित परियोजना व उनसे संबंधित जिलों के नाम का कौन सा युग्म इसमें गलत है। तो दोस्तों इसमें कौन सा एक गलत दे रखा है वो अपने को इसमें बताना है। देखिए यहाँ पे ओराई परियोजना, सॉरी ओरई परियोजना है, ये यहाँ पे नागौर दे रखा है तो इसमें पहला ही गलत हो जाएगा। ओरई परियोजना है ये दोस्तों चित्तौड़गढ़ में है। कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़ में, ठीक है। पार्वती परियोजना धौलपुर में है, बिल्कुल सही है। जमाई बांध है ये पाली में है, ये भी सही है। जाखम परियोजना प्रतापगढ़ में है, ये भी सही है, ठीक है। तो इसमें पहला ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि इसमें ये युग्म है, ये गलत है। नेक्स्ट है, राजस्थान में नहरों द्वारा सिंचाई कितने प्रतिशत होती है? राजस्थान में नहरों द्वारा सिंचाई कितने प्रतिशत होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें सत्ताईस से तीस प्रतिशत। सत्ताईस से तीस प्रतिशत है वो नहरों के द्वारा सिंचाई होती है राजस्थान में, ठीक है। याद रखना, मैं भी आपको बता देता हूँ किससे कितनी सिंचाई होती है। तो देखिए नहरों से तो होती है लगभग तीस प्रतिशत, ठीक है। तालाबों से होती है लगभग एक प्रतिशत, क्योंकि तालाबों से सिंचाई है वो भीलवाड़ा जिले में होती है, और नहरों से सर्वाधिक सिंचाई है वो श्री गंगानगर जिले में होती है, ठीक है। तो कितने हो गए? इकतीस प्रतिशत हो गए। अब देखिए दोस्तों आगे, कुएं और नलकूपों, कुएं नलकूपों से तो होती है दोस्तों बयालीस प्रतिशत और कुएं से होती है पच्चीस प्रतिशत सिंचाई, ठीक है। यानी कि दोनों कितने हो गए? सड़सठ प्रतिशत। तो सड़सठ और इकतीस कितने होते हैं? तो अट्ठानवे, और बचे दो, दो प्रतिशत है वो अन्य साधनों से सिंचाई होती है। दोबारा देखिए, नलकूपों से बयालीस प्रतिशत, कुएं से पच्चीस प्रतिशत, नहरों से तीस प्रतिशत, तालाबों से एक प्रतिशत और अन्य साधनों से दो प्रतिशत सिंचाई होती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए चौंसठ नंबर का प्रश्न है, नदियों को आपस में जोड़ने के लिए राज्य सरकार ने किस नदी को बनास नदी से जोड़ने का निर्णय लिया है? नदियों को आपस में जोड़ने के लिए राज्य सरकार ने किस नदी को बनास नदी से जोड़ने का निर्णय लिया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें कौन सा, तो वो है ब्राह्मणी नदी को, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ब्राह्मणी नदी को बनास नदी से जोड़ने का निर्णय लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे देखिए इसमें निम्न को सुमेलित कीजिए। एक तरफ परियोजनाएं हैं, दूसरी तरफ दूसरी तरफ संबंधित राज्य हैं, ठीक है। तो अपने को इसमें सुमेलित करना है। तो देखिए दोस्तों, जो भाखड़ा नांगल परियोजना है ये पंजाब, हरियाणा और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है। पंजाब, हरियाणा, राजस्थान की ये संयुक्त परियोजना है। चंबल परियोजना के बारे में मैंने अभी आपको बताया था, मध्य प्रदेश और राजस्थान की ये संयुक्त परियोजना है, ठीक है। व्यास परियोजना, दोस्तों जो व्यास परियोजना है, ठीक है, व्यास परियोजना ये दोस्तों पंजाब, हरियाणा और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है। और माही बजाज सागर परियोजना है ये दोस्तों राजस्थान और गुजरात की संयुक्त परियोजना है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा D B C A, D B C A, यानी कि डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है छियासठ नंबर प्रश्न है, उदयपुर से संबंधित बांध है, उदयपुर से संबंधित बांध है तो वो कौन सा है? तो वो है इसमें दोस्तों देखिए मानसी वाकल गोराना बांध, आकोदड़ा बांध, कसोटिया बांध, ये तीनों बांध हैं ये उदयपुर से संबंधित हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उक्त सभी, डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए पिचियाक बांध कहाँ स्थित है? पिचियाक बांध कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये बांध स्थित है कहाँ पर? जोधपुर में स्थित है पिचियाक बांध। ठीक है, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, निम्न कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए। ठीक है, यहाँ पे दो कथन दिए गए हैं, अपने को दोस्तों इसमें बताना है कि इनमें से जो ये कथन है ये कौन सी परियोजना से संबंध रखते हैं। ठीक है, तो देखिए दोस्तों, चूने से बनी इस नहर की लंबाई एक सौ उनतीस किलोमीटर है, जो 122 किलोमीटर पंजाब में और 17 किलोमीटर राजस्थान में शिवपुर गंगानगर तक है। ठीक है, बात हो रही है यहाँ पे कौन सी नहर की जिसकी लंबाई टोटल एक सौ उनतीस किलोमीटर है और राजस्थान में उसकी लंबाई 17 किलोमीटर है और पंजाब में उसकी 112 किलोमीटर है। ठीक है, बताना है आपको कौन से नहर के बारे में बात हो रही है। आगे देखिए, इस नहर के द्वारा सतलज नदी का पानी राजस्थान में लाने हेतु सतलज नदी घाटी परियोजना पर समझौता हुआ था। ठीक है, अब बताना है दोनों के दोनों कथन है ये कौन सी परियोजना से संबंधित है। चार ऑप्शन आपके सामने नीचे दे रखे हैं, जल्दी से देखिए दोस्तों। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों गंग नहर परियोजना। गंग नहर परियोजना से संबंधित ये दोनों कथन थे। ठीक है, देखिए गंग नहर का जो निर्माता है वो माना जाता है महाराजा गंगा सिंह को। इसका निर्माण काल है वो 1927 में हुआ था और नदी, नदी का नाम है दोस्तों सतलज नदी। विश्व की प्रथम पक्की नहर व्यवस्था है वो इस गंगा नहर में ही थी। इसकी टोटल लंबाई एक सौ उनतीस किलोमीटर है, जिसमें 112 किलोमीटर पंजाब में और 17 किलोमीटर राजस्थान में है। ठीक है, इस नहर के निर्माण के कारण पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने महाराजा गंगा सिंह को आधुनिक भारत के भागीरथ कहा था। ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। और इस नहर परियोजना से सर्वाधिक लाभान्वित जिला है वो है श्री गंगा नहर। ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। ठीक है, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, कथन और कारण दे रखा है, अपने को बताना है कि इनमें से कौन सा सही है। ठीक है, देखिए राजस्थान में नहर सिंचित क्षेत्र कृषि उत्पादन में उल्लेखनीय सफलता मिली है, तो बिल्कुल सही है। नहर सिंचित क्षेत्र में कृषि उत्पादन में उल्लेखनीय सफलता मिली है, बिल्कुल सही है। आगे देखिए कारण, नहर सिंचाई का सबसे सस्ता एवं सुरक्षित स्रोत है, ये दोस्तों इसमें गलत दे रखा है। ठीक है, तो इसमें देखिए सेम वेम की समस्या आ जाती है इसमें नहर, नहर सिंचाई परियोजना के अंदर। ठीक है, तो इसमें सिर्फ और सिर्फ कथन सही है और कारण इसमें गलत है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है सी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए सुमेलित करना है, एक तरफ परियोजना है दूसरी तरफ जिला है, यानी कि कौन सी परियोजना कौन से जिले में है ये अपने को इसमें बताना है। ठीक है, देखिए छापी परियोजना है ये दोस्तों झालावाड़ में है, कहाँ पर है? झालावाड़ में। सोम कमला अंबा परियोजना है ये दोस्तों डूंगरपुर में है। सावन भादो परियोजना है ये दोस्तों कोटा बारा जिले में है। और सोम कागदर परियोजना है ये दोस्तों उदयपुर जिले में है। ठीक है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है चार तीन दो एक, छापी परियोजना झालावाड़, सोम कमलांबा परियोजना डूंगरपुर, सावन भादो परियोजना कोटा और बारा में, और सोम कागदर परियोजना ये उदयपुर में है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चार तीन दो एक, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें इकहत्तर नंबर प्रश्न है, भाखड़ा नांगल बांध का पानी निम्न में से किसे नहीं मिलता है? भाखड़ा नांगल बांध का पानी निम्न में से किसे नहीं मिलता है? तो ये किसे नहीं मिलता है? तो ये दिल्ली को नहीं मिलता है। डी नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, इंदिरा गांधी नहर के योजनाकार जिन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया वह कौन है? इंदिरा गांधी नहर के योजनाकार जिन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया वह कौन है? तो वह है दोस्तों कौन? कंवर सेन। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, माही नदी पर कडाना बांध निर्मित किया गया है। माही नदी पर कडाना बांध निर्मित किया गया है, तो ये किया गया है दोस्तों गुजरात में। कहाँ पर किया गया है? गुजरात में। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मारवाड़ का अमृत सरोवर कौन सा है? मारवाड़ का अमृत सरोवर है वो कौन सा है? तो दोस्तों जवाई बांध को मारवाड़ का अमृत सरोवर कहते हैं। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, माही नदी को सॉरी माही नदी की समस्त विद्युत प्राप्त होती है, तो माही परियोजना की जो समस्त विद्युत है वो किसको प्राप्त होती है? तो इसका राइट आंसर कौन से कौन से राज्य को? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए चार ऑप्शन आपके सामने हैं, इस प्रश्न को देखिए, ठीक है। माही नदी पर जो जल विद्युत है वो केवल राजस्थान के आदिवासी क्षेत्र में आपूर्ति की जाती है, यानी कि विद्युत है वो केवल और केवल राजस्थान को मिलती है। तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए छिहत्तर नंबर प्रश्न है, राजस्थान में सबसे अधिक सिंचाई किन जिलों में होती है? तो सबसे अधिक सिंचाई है ये कौन से जिले में होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है श्री गंगानगर और हनुमानगढ़ जिले में सबसे अधिक सिंचाई होती है। डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए सतहत्तर नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए। सूची फर्स्ट में परियोजना है और सूची सेकंड में अवस्थिति है। देखिए इसके अंदर जो यहाँ पे देखिए जो चोली परियोजना है ये कहाँ पर है? तो ये झालावाड़ में है। कहाँ पर है? झालावाड़ में। जयसमंद परियोजना है ये उदयपुर में है और खोखुंडा परियोजना है ये दोस्तों भीलवाड़ा जिले में है और नारायण सागर परियोजना है ये दोस्तों अजमेर जिले में है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है एक दो तीन चार, यानी कि इसका कूट भाषा में सही उत्तर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, जिसमें एक दो तीन चार दे रखा है। ठीक है, आगे देखिए I N G P यानी कि इंदिरा गांधी नहर परियोजना क्षेत्र में उत्पन्न सेम की समस्या का उपचार कैसे संभव है? तो सेम की समस्या का उपचार है वो कैसे किया जा जाता, जाता है? तो वह है देखिए नहर की मरम्मत व लाइनिंग करना, बूंद बूंद सिंचाई व फुहारा सिंचाई पद्धति का प्रयोग करना, नहर के दोनों ओर वृक्षों व उनके बीच सेवण घास लगाकर, ठीक है, और दोस्तों ये सभी उपचार के कार्य हैं। ठीक है, इन सभी के द्वारा जो सेम की समस्या है उसका उपचार किया जा सकता है। तो इसका राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों इसमें राजीव गांधी सिद्धमुख नोहर परियोजना किससे संबंधित है? राजीव गांधी सिद्धमुख नोहर परियोजना किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है दोस्तों किससे? तो ये वृहद सिंचाई परियोजना से संबंधित है। तो इसमें then A sorry A number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है आज का अपना अंतिम प्रश्न है, किस वर्ष राजस्थान नहर का नाम परिवर्तित कर इंदिरा गांधी नहर परियोजना रखा गया? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो देखिए यहाँ पे बात हो रही है इंदिरा गांधी नहर परियोजना की, ठीक है। और तो ये इंदिरा गांधी नहर परियोजना जो नाम है ये कब रखा गया था? ठीक है, पहले तो इसका नाम था राजस्थान नहर, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों उन्नीस सौ चौरासी में। उन्नीस सौ चौरासी में इसका नाम है वो दोस्तों इंदिरा गांधी नहर किया गया था। ठीक है, याद रखना उन्नीस सौ चौरासी में प्राचीन नाम था इसका राजस्थान नहर, और गोविंद वल्लभ पंत ने मरु गंगा की संज्ञा दी थी इस इंदिरा गांधी नहर परियोजना को। ठीक है, याद रखना। तो इसका राइट आंसर वो है डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। तो दोस्तों ये मैंने आज आपको राजस्थान की ज्योग्राफी के अंदर जो इकतीस नंबर की क्विज है वो कंप्लीट करवा दी है। अगर आपने पिछली तीस क्विज अगर नहीं देखी है तो दोस्तों उनको ज़रूर देखें। आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा राजस्थान भूगोल क्विज के नाम से, तो आप वहाँ जाके सारी की सारी क्लासें हैं वो ज़रूर देखें और रोज़ाना हमारे साथ में चलते जाइए। और दोस्तों आपका एक भी प्रश्न है वो गलत मैं नहीं होने दूंगा। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।